Hello guys, I am Ricky and you most welcome to our YouTube channel Nirmala nirwan classes. Physics देख रहे थे हम लोग और जो आज टॉपिक देखेंगे फिजिक्स में वो है प्रसिद्ध खगोलवेत्ता और उनका योगदान। तो चैप्टर खगोलिकी जो एस्ट्रोनॉमी है ये चल रही है, खगोलिकी ये चैप्टर है एस्ट्रोनॉमी, और इसका जो अगला टॉपिक है वो है प्रसिद्ध खगोलवेत्ता और उनका योगदान। इस चैप्टर में आप देखेंगे, हम लोग देखेंगे कि जो खगोलविद हैं, है ना, जो भी खगोलवेत्ता हैं या खगोलविद हैं, उनका क्या-क्या योगदान है खगोलिकी में। तो आज की इस कड़ी में, इस टॉपिक में अभी और भी 5 6 7, आज तो फर्स्ट है, आज हमने टालमी का भूकेंद्र सिद्धांत, है ना, PTOLEMYS_geocentric_theory, PTOLEMYS_geocentric_theory आज देखेंगे। इसके बाद जो है और भी जो भूगोलवेत्ता हैं और भी जो खगोलवेत्ता हैं जिनका योगदान की खगोलिकी में है, हम लोग एक एक करके सबको पढ़ेंगे और टॉपिक वाइज पढ़ेंगे, सबके लिए स्पेशल वीडियो होगी। तो आज की जो वीडियो डेडिकेटेड है वो टालमी साहब को है ना, टालमी का है। टालमी साहब ने भूकेंद्र सिद्धांत दिया। सबसे पहले खगोलिकी की दुनिया में जो भूकेंद्र सिद्धांत या खगोलिकी के बारे में कुछ कहने का आप कह सकते हैं जो है वो टालमी साहब ने बताया। और उन्होंने क्या कहा, तो टालमी का जो भूकेंद्र सिद्धांत, PTOLEMYS_geocentric_theory क्या कहती है, इसको समझेंगे, लास्ट तक बने रहिएगा। तो देखिए पहले समझते हैं ये टालमी साहब कहाँ के थे। तो ये टालमी जो थे ये मिस्र निवासी थे। कहाँ के थे? मिस्र के, है ना, मिस्र निवासी इनको माना जाता है, मिस्र निवासी, इनको यूनान का भी माना जाता है। तो ये मिस्र निवासी हो गए टालमी। और इनका जीवन काल जो है, है ना, जीवन लीला या जीवन काल जो बोलिए, है ना, जीवन काल 85 ईस्वी से, है ना, 85 ईस्वी से 165 ईस्वी, 165 ईस्वी, ये जो है 85 से 165 ईस्वी जो है ये इसका जीवन काल है। किसका? टालमी साहब का, जो एक खगोलवेत्ता हुए, है ना, जिनका बहुत सारा योगदान जो है खगोलिकी में, एस्ट्रोनॉमी में हुआ। सर्वप्रथम 140 ईसा पूर्व में, कब कह रहा है, सॉरी 140 ईस्वी में, ईसा पूर्व नहीं, 140 ईस्वी में खगोलविद टालमी द्वारा विश्व का अध्ययन किया गया। विश्व का अध्ययन किया गया मतलब विश्व का अध्ययन, विश्व की जो स्टडी जो यूनिवर्स की है, है ना, विश्व का अध्ययन उन्होंने 140 ईस्वी में किया। और क्या जो जब जब 140 ईस्वी में इन्होंने जब विश्व का अध्ययन किया और उसके बाद जो इसका निष्कर्ष हुआ, जो इन्होंने इसके बारे में जो जो चीज़ें जो कही है ना, वो वो आगे हम लोग इसमें देखेंगे। टालमी ने भूकेंद्र सिद्धांत को, देखिए टालमी साहब का भूकेंद्रीय सिद्धांत, ये ना पढ़ रहे हैं, भूकेंद्रीय सिद्धांत। टालमी का भूकेंद्रीय सिद्धांत क्या है? टालमी साहब का भूकेंद्रीय सिद्धांत, भूकेंद्र सिद्धांत ये जो है इसको दिखाया जाता है इस प्रकार से, है ना, जियोज, जी ई ओ एस, जियोज, और यहाँ इधर रहता है अर्थ, ई ए आर टी एच, ये आपका अर्थ है, है ना, जिसको आप धरती बोलते हैं, अपनी धरती माता कहते हैं। ये जो है आपका अर्थ हो गया, और लास्ट में जो है सेंट्रिक प्लस सेंट्रिक, सेंट्रिक। अब इसको अगर मिला करके लिखिएगा तो ये हो जाएगा GEOCENTRIC, ये हो जाएगा GEOCENTRIC. तो यहाँ जो टालमी साहब का भूकेंद्र सिद्धांत है, जियोस प्लस जियो और उसके बाद यहाँ अर्थ और प्लस सेंट्रिक, ये हो गया GEOCENTRIC. ये टालमी का सिद्धांत है और इन्होंने इस सिद्धांत के अनुसार जो कहा, जो इसका स्टेटमेंट था वो समझते हैं कि इन्होंने स्टेटमेंट क्या दिया था। क्या कहा? पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है, पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है, पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है। आपको क्या लगता है कि ये स्टेटमेंट सही है या गलत है? पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है तथा सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, तथा सूर्य और अन्य ग्रह, अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। इसकी मतलब किसकी? तो पृथ्वी की। सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, करते हैं। यह जो है माना, यह जो है उन्होंने अपना, अपना स्टेटमेंट दिया कि टालमी साहब ने कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है तथा सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। यही आपका मेन सेंटेंस है, या टालमी का भूकेंद्र सिद्धांत का, टालमी का GEOCENTRIC THEORY का जो मूल थ्योरी है वो क्या है कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है तथा सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। इसी चीज को उन्होंने कहा और यही, यही सेंटेंस जो है, यही लाइन जो है इनका थ्योरी बना। किसका? टालमी साहब का। ये जो है पृथ्वी के भूकेंद्र सिद्धांत GEOCENTRIC THEORY, ये जो है इसकी कहलाई। ये एक यूनानी खगोलविद थे और भूगोलवेत्ता भी। ये क्या थे? एक यूनानी खगोलविद, खगोलविद, यूनानी खगोलविद और क्या थे? भूगोलवेत्ता और भूगोलवेत्ता। देखिए इन्होंने सही कहा कि गलत कहा ये तो बात की बात है, लेकिन जिस काल में कहा, जिस कालखंड में इन्होंने ये सेंटेंस कहा कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है, पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है मतलब अर्थ जो है ये क्या है? मिडिल में है, अर्थ जो है ये सेंटर में है, है ना। और सूर्य और जो उसका ग्रह है, सूर्य तथा अन्य, सूर्य है ना, तथा सूर्य और अन्य ग्रह यहां पर छूट गया, इसकी परिक्रमा करते हैं, सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। यहां पर सूर्य और अन्य ग्रह पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं, यह तो आप जानते ही हैं कि ये सेंटेंस जो है ये राइट नहीं है, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि जितने भी ग्रह हैं वो सूर्य की परिक्रमा करते हैं, जितने भी ग्रह हैं वो सूर्य के चारों ओर घूमते हैं। लेकिन टॉलमी ने क्या कहा, पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है तथा सूर्य और ग्रह, सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं। मतलब सूर्य और जो अन्य ग्रह है वो पृथ्वी की परिक्रमा करते हैं। ये बात सरासर गलत हुई। लेकिन एक बात याद रखिए, अभी हम लोग ये बात जानते हैं कि सूर्य जो है अपने परिवार का मुखिया है और जितने भी ग्रह हैं, सैटेलाइट हैं, वो क्या करते हैं, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि जो भी है ये सभी क्या हैं, सूर्य के चारों ओर परिक्रमा करते हैं। और टॉलमी साहब ने कहा कि विश्व के जो पृथ्वी है यह विश्व के केंद्र में स्थित है और सूर्य और अन्य ग्रह जो है इसकी परिक्रमा करता है। ये बात तो गलत हुई, लेकिन जिस समय ये कही गई ये बहुत बड़ी बात थी अपने आप में, है ना। अभी इसको देखेंगे हम लोग। तो ये यूनानी खगोलविद थे और भूगोलवेत्ता थे। मुख्य खगोलीय ग्रंथ इसकी जो है, देखिए टॉलमी साहब की मुख्य खगोलीय ग्रंथ, मुख्य खगोलीय ग्रंथ बहुत ही बड़ी लाजवाब मुख्य खगोलीय ग्रंथ है ना, ये टॉलमी साहब की रचना थी। जो उनका मुख्य खगोलीय ग्रंथ था वह है अल्मजिस्ती। अल्मजिस्ती, अल्मजिस्ती ये एक बुक है, या कह सकते हैं ये टॉलमी साहब की एक रचना है अल्मजिस्ती, है ना। ये जो है समकालीन खगोलीय ज्ञान का एक बृहद संग्रह था, समकालीन खगोलीय ज्ञान का बृहद संग्रह, खगोलीय ज्ञान का बृहद संग्रह, मतलब उस समय कोई भी इस तरह का, इस लेवल का जो है कोई भी पुस्तक या कोई भी ग्रंथ नहीं था जो खगोलिकी के बारे में, एस्ट्रोनॉमी के बारे में इतनी क्लियर बातें कही, जो कि उस समय में किसने कहा, टॉलमी साहब ने कहा। आप सोच सकते हैं कि एक सौ चालीस ईस-, 140 ईस्वी ये कितना पुराना है। 140 ईस्वी में कोई आदमी जो है यह स्टेटमेंट देता है कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है, सूर्य और अन्य ग्रह उसके चक्कर लगाते हैं। और ये बात जब टॉलमी साहब के द्वारा दी गई तो ये बहुत दिनों तक मान्य हुआ। यह जो है 1400 वर्षों तक, 1400 वर्षों तक, या यूं कहें कि जब तक, है ना, जब तक खगोलिकी की दुनिया में कॉपरनिकस का आगमन नहीं हुआ तब तक टॉलमी साहब का ये स्टेटमेंट कि विश्व जो, जो पृथ्वी है वह विश्व के केंद्र में है और सूर्य और अन्य ग्रह इसकी परिक्रमा करते हैं, ये सही माना गया।
चौदह सौ सालों तक इसको सही माना गया। लेकिन जब खगोलिकी की दुनिया में कॉपरनिकस की एंट्री हुई, उन्होंने क्या कर दिया, इस स्टेटमेंट को गलत किया और उन्होंने जो है अभी जो हम लोग पढ़ते हैं राइट स्टेटमेंट कि सूर्य जो है वह उसकी परिक्रमा बाकी ग्रह करते हैं, ना कि पृथ्वी की परिक्रमा सूर्य और बाकी ग्रह करते हैं। तो ये बात, ये बात सही होने में चौदह सौ साल लग गई और चौदह सौ सालों तक जो है ये जो स्टेटमेंट दिया गया टॉलमी साहब के, उसी को माना गया। लेकिन बाद में अभी हम लोग देखेंगे उसको, बाद में कॉपरनिकस ने इसको सही किया। चलिए ठीक है, तो मुख्य खगोलीय ग्रंथ क्या था? अल-मजिस्ती, जो समकालीन खगोलीय ज्ञान का एक बृहद संग्रह था। अब देखिए इसका पूरा नाम क्या था? क्लाडियस टॉलमी। क्लाडियस टॉलमी, ये इनका नाम था टॉलमी साहब का, ठीक है। क्लाडियस टॉलमी ने अरस्तु और हिप्पो, है ना, हिप्पार्कस, देखिए अरस्तु जो उस समय के अरस्तु जो हैं उस समय के बहुत बड़े विचारक भी थे, आप जानते हैं, है ना। फादर ऑफ बोटनी जूलॉजी भी अरस्तु को, अरस्तु को ही बोलते हैं, फादर ऑफ बोटनी भी अरस्तु है, फादर ऑफ जूलॉजी भी अरस्तु है। तो अरस्तु एक बहुत ही बड़े विचारक थे और बहुत बड़े खगोलज्ञ भी थे। तो क्या बोला क्लॉडियस टॉलमी ने अरस्तु और इसके साथ में एक और है खगोलविद जिसका नाम है हिप्पार्कस, और हिप्पार्कस, हिप्पार्कस, ये सब देखिए अरस्तु और हिप्पार्कस जो है ये सभी बहुत बड़े अच्छे, मतलब एक अपने लेवल का जो आप कह सकते हैं खगोलविद थे उस समय का। अरस्तु और हिप्पार्कस के समक्ष अपने विचार रखे और भू केंद्रीय सिद्धांत का गठन किया। किसने? टॉलमी ने। टॉलमी ने अरस्तु के सामने और हिप्पार्कस के सामने, टॉलमी ने अरस्तु और हिप्पार्कस के सामने जो है अपना मत रखा, या कह सकते हैं अरस्तु और हिप्पार्कस के समक्ष अपने विचार रखे और भूकेंद्रीय सिद्धांत का गठन किया। और यहां से क्या किया? भूकेंद्रीय सिद्धांत का गठन किया, है ना, भूकेंद्रीय सिद्धांत का गठन। अब देखिए भूकेंद्रीय सिद्धांत का मतलब क्या हुआ? ऐसा सिद्धांत जिसमें भू क्या हो, केंद्र में हो। यही तो उनका स्टेटमेंट है कि केंद्र में किसको मान रहा है, सेंटर को, जबकि हकीकत क्या है कि केंद्र में कौन है, सूर्य है और बाकी ग्रह उसके चारों तरफ हैं। जबकि टॉलमी साहब का क्या कहना है कि बीच में पृथ्वी है, चारों तरफ सूर्य और बाकी ग्रह है, तो ये गलत है। लेकिन उस समय जो है ये भू केंद्र सिद्धांत उन्होंने अरस्तु और हिप्पार्कस के सामने अपना विचार जो भू केंद्र सिद्धांत का था वह रखा या उसको दिया। इस सिद्धांत में कहा गया कि पृथ्वी ब्रह्मांड के केंद्र में है और सभी आकाशीय पिंड उसकी परिक्रमा करते हैं। इसी में क्या कहा कि पृथ्वी जो है आकाशीय पिंड के केंद्र में है और जो बाकी आकाशीय पिंड है वो उनके चक्कर लगाते हैं। ये बात तो हो गई। यह है ना, यह मॉडल कॉपरनिकस के समय तक चौदह सौ सालों तक मान्य रहा। कितने सालों तक? चौदह सौ सालों तक मान्य रहा, है ना, चौदह सौ वर्षों तक मान्य रहा। क्या यह जो टालमी का भूकेंद्री सिद्धांत था वह 1400 वर्षों तक मान्य रहा? मतलब 1400 वर्षों तक लोगों ने यही मानता रहा, लोग यही समझते रहे कि पृथ्वी जो है सेंटर में है और बाकी सूर्य और जो बाकी ग्रह हैं वो सभी मिलकर के पृथ्वी का चक्कर लगा रहे हैं। इस बात को 1400 सालों तक माना गया है ना। टालमी प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, ये बात तो पहले ये समझ लीजिए कि जब 1400 वर्षों तक मान्य रहा और जब कॉपरनिकस आए, कौन आ गए? कॉपरनिकस साहब एक खगोलविज्ञ हो गए, कॉपरनिकस, है ना, कॉपरनिकस, इन्होंने जो है इसको सही किया और क्या कहा कि सूर्य जो है वह सेंटर में होता है और बाकी ग्रह वो जो है उनके चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो, तो कॉपरनिकस की एंट्री होते होते 1400 साल लग गई। आज अभी हम लोग भी देखते हैं कि बचपन में हमने, है ना, यम प्लूटो जो है उसको ग्रह में हमने, हम लोगों ने पढ़ा था कि वो एक ग्रह है, लेकिन देखते हैं बाद में जो है वो ग्रह के डिफिनेशन को फॉलो नहीं करता है और उसको हटा करके जो नौ ग्रह था उसको कितना किया गया, आठ किया गया। तो उतने वर्षों तक जबकि प्लूटो को, यम को अर्थात प्लूटो को ग्रह मान लिया गया, तो उतने दिनों तक तो हम लोग ने यही समझे कि प्लूटो भी एक जो है सबसे ठंडा ग्रह प्लूटो के लिए आता था कि वो जो प्लूटो भी जो है एक ग्रह है, लेकिन बाद में मालूम हुआ कि जो ग्रह की डिफिनेशन है उसको वो हंड्रेड परसेंट फॉलो नहीं करता है, इसलिए उसको क्या किया खगोलविद ने, खगोलवेत्ताओं ने क्या किया, यम को ग्रह की श्रेणी से हटा दिया। तो ऐसे ही जो चीज़ें, जो सेंटेंस, जो स्टेटमेंट दी जाती है वो खगोलविद के द्वारा, खगोलवेत्ता के द्वारा वो उसके अनुसार वो सही लगता है और उसकी जो उसकी सत्यता की जांच होती है वो सही लगता है, तो लोग उसको, उस स्टेटमेंट को जो है हम लोग जानते हैं, उसको पहचानते हैं, उसको, उस, उसके बारे में जानते हैं। लेकिन जब कुछ गलत होता है या फिर कोई खगोलवेत्ता ऐसा हुआ जिसकी, जिसको कि वो उस चीज़ की अच्छी नॉलेज रही, उन्होंने उसको, उसका काट किया या कोई ऐसा तर्क दिया, कोई ऐसी जो है एविडेंस दी जिसके कारण अगर वह तर्क गलत है, जो न्यू तर्क है वो सही है, तो फिर उसको अप्लाई किया जाता है और वो हम लोग जानते हैं। तो वही बात है, वो टालमी साहब के जो उस समय में कहा गया था 140 ईस्वी में, वह जो है 1400 वर्षों के बाद कॉपरनिकस ने उसको क्या किया, आ, मतलब कि आप कह सकते चौदह सौ वर्षों तक माने रहा, उसके बाद टालमी का सिद्धांत जो है वो खत्म हो गया। साथ ही कहा जाता है कि टालमी ऐसे प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, है ना, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए अक्षांश और देशांतर रेखा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, अक्षांश और देशांतर रेखा, है ना, अक्षांश और देशांतर रेखाओं का प्रयोग किया था, रेखाओं का प्रयोग किया था। क्या कहा कि टालमी साहब, है ना, प्रथम व्यक्ति थे जिन्होंने धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की स्थानों की पहचान के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, है ना, अक्षांश और देशांतर रेखाओं का प्रयोग किया, अक्षांश और देशांतर रेखाओं का प्रयोग किया। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको अभी तुरंत याद रख लीजिएगा, है ना। क्या कि धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए अक्षांश और देशांतर रेखाओं का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया, है ना, तो यह सर्वप्रथम टॉलमी ने किया। रेखाओं का प्रयोग सर्वप्रथम टॉलमी साहब ने ही किया, है ना, टॉलमी ने किया। तो यह जो है टॉलमी ऐसे प्रथम व्यक्ति थे, है ना। कितना ये गौरवपूर्ण बात है अपने आप में, ये कितनी बड़ी बात है कि टॉलमी उस समय के ऐसे महान व्यक्ति थे, है ना, जिन्होंने धरती के विभिन्न स्थान को पहचान देने के लिए, धरती के विभिन्न स्थानों की पहचान के लिए अक्षांश और देशांतर, अक्षांश और देशांतर का प्रयोग किया। ये अपने आप में बहुत बड़ा विषय है। ये 140 ईस्वी की बात है और उस समय आप सोचिए कि कोई आदमी अक्षांश और देशांतर का खोज इसलिए करता है कि वह धरती के बाकी किसी भी पार्ट को आराम से शो करे, या अगर मान लीजिए धरती के किसी एक, एक स्पेस की किसी एक स्पेशल जगह की बात की जाए तो उसको आप कैसे जानेंगे। तो उसके लिए टॉलमी साहब ने सबसे पहले अक्षांश और देशांतर रेखाओं का प्रयोग किया, है ना। सबसे पहले अक्षांश और देशांतर रेखाओं का अगर किसी कोई लाने वाला व्यक्ति है तो वो किसको कहा जाएगा, टॉलमी साहब को, ठीक है ना। तो लेकिन देखिए ये हो सकता है कि उसका स्टेटमेंट गलत हो, लेकिन हाँ उन्होंने उस दिशा में प्रयास किया, सकारात्मक प्रयास किया, इसलिए उनकी सराहना तो बनती है। उस समय में जब आदमी को कुछ ज्ञान नहीं है, उस समय में कोई शख्स अगर खड़ा होकर बोलता है कि पृथ्वी विश्व के केंद्र में स्थित है तथा सूर्य और अन्य ग्रह उसकी परिक्रमा करते हैं, इस यह सेंटेंस अगर गलत भी हो जाए बाद में, लेकिन यह अपने आप में कितनी, ये कितनी बड़ी सफलता है अपने आप में कि उन्होंने उस चीज के बारे में कुछ बताया, अपनी आने वाली पीढ़ियों को कुछ ना कुछ उसके बारे में ज्ञान दिया। तो मित्र आज जो है हमने देखा कि टालमी का भूकेंद्र सिद्धांत क्या है, है ना, PTOLEMYS GEOCENTRIC THEORY क्या है, इसको हमने आज देखा। तो आज यही वीडियो को एंड करते हैं। अगली जो टॉपिक होगी वह जो अगले, अगले जो सिद्धांत जिनका भी होगा खगोल की संबंधित प्रसिद्ध खगोलवेत्ताओं में, अब जो अगले, अगले खगोलवेत्ता होंगे उनको मैं लेकर के आपके सामने अगली वीडियो में आऊंगा। धन्यवाद, स्वस्थ रहें, अपना ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।